अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है Kreb Cycle, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। Kreb Cycle को डिस्कवर करने वाला साइंटिस्ट का नाम है सर हांस क्रेब। ये एक ऐसा साइंटिस्ट था जिसने बताया कि Kreb Cycle को हम दूसरा नाम भी देते हैं, citric Acid cycle भी कहते हैं। इसका तीसरा नाम है tricarboxylic एसिड भी कहते हैं। tricarboxylic acid cycle आ जाए, citric Acid cycle आ जाए या Kreb Cycle आ जाए, बात एक ही है। ये एक ऐसा रिएक्शन है जिसमें कंप्लीट ऑक्सीडेशन होगी और कंप्लीट ऑक्सीडेशन किसकी करवाएंगे? एसिटाइल कोएंजाइम ए की। किसकी अंदर चेंज करवाएंगे? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, जो कि आपको टेक्स प्लेस नज़र आता है Kreb Cycle के अंदर। मतलब Kreb Cycle के अंदर सिर्फ एक काम होगा, कंप्लीट ऑक्सीडेशन होगी एसिटाइल कोएंजाइम ए की, और फिर इससे क्या बनेगा? कार्बन डाइऑक्साइड वाटर बनेगा इस पूरे केमिकल रिएक्शन के अंदर, और ऐसे रिएक्शन को नाम देंगे देयर को Kreb Cycle है, कंप्लीट ऑक्सीडेशन होगी। अब यहाँ पे जब Kreb Cycle स्टार्ट करेंगे ना, जो पहला कंपाउंड है उसका नाम सिट्रेट है जो फॉर्म्ड होगा। ये कैसे बनेगा? बाइंड करके दो चीज़ों के मिलने से, एक है एसिटाइल कोएंजाइम ए, एक है नाम ऑक्सैलो एसीटेट। जब दोनों ये बाइंड करेंगे तो बाइंड करने पर छः कार्बन वाला सबसे पहला कंपाउंड आएगा जिसका नाम क्या है? सिट्रेट। इसीलिए तो इसको कहते हैं citric Acid cycle, इसी वजह से इसको citric Acid cycle का नाम भी दिया जाता है। अब यहाँ पे हम एक चीज़ देखेंगे, बड़ा मेन पॉइंट है कि सिट्रेट को हमने गुजारना है, पास थ्रू करना है एक इलेक्ट्रो यील्डिंग ऑक्सीडेशन, एक पूरा ऑक्सीडेशन प्रोसेस से गुजारेंगे और गुजारने के बाद हमारे पास एनर्जी आएगी एन ए डी एच और एफ ए डी एच की टू। ये दो एनर्जी हमें Kreb Cycle से मिलेंगी और इससे आगे हम क्या बनाएंगे? ए टी पी को रिलीज़ करवाएंगे। और एटीपी को कहाँ पर रिलीज़ करवाएंगे? आगे जो आने वाला प्रोसेस है जिसका नाम है रेस्पिरेटरी चेन, जिसको इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन कहते हैं। तो रेस्पिरेटरी चेन से इन दोनों एनर्जी को यूज़ करके एटीपी को रिलीज़ करवाना है। पर एनएडीएच और एफएडीएच टू ये दोनों के दोनों कहाँ बनेंगे? Kreb Cycle के अंदर बनेंगे। अब इस पूरे साइकिल में कोई टर्म्स मैं यूज़ करूँगा। डीहाइड्रेशन, डी का मतलब है रिमूव होना, हाइड्रेशन का मतलब क्या होगा? पानी को रिमूव करना। हाइड्रेशन मतलब हाइड्रेशन अकेला, एडिशन वाटर को कहते हैं। De remove, carboxylation carbon dioxide. जब मैं कहूँगा डी कार्बोक्सिलेशन तो मतलब क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही होगी। डीहाइड्रोजिनेशन मतलब रिमूव होगा हाइड्रोजन, जब हाइड्रोजन निकालूंगा डीहाइड्रोजिनेशन होगी। ऑक्सीडेशन क्या होगा? Removal of hydrogen. Dehydrogenation कहना है या ऑक्सीडेशन, दोनों एक ही चीज़ है। ऑक्सीडेशन का मतलब भी क्या होता है? हाइड्रोजन का निकलना, और डीहाइड्रो डीहाइड्रोजिनेशन का मतलब क्या होगा? हाइड्रोजन का निकलना। अब इस पूरे साइकिल को आपने पहले ही बना देना है। उसको बनाने के लिए आपने एक फार्मूला याद रखना है, C Ali I know some special formula making option. C Ali, Ali मतलब मेरा नाम, C Ali I know some special formula making option. C का मतलब क्या होगा?
सिट्रेट। अली का मतलब क्या होगा? अकोनिटेज, अकोनिटेट। आई का मतलब क्या होगा? आइसोसिट्रेट। के का मतलब क्या होगा? कीटोग्लूट्रेट। सम का एस का मतलब क्या होगा? सक्सीनाइल कोएंजाइम। आगे स्पेशल का एस का मतलब क्या होगा? सक्सीनेट। फार्मूला के एफ का मतलब क्या होगा? फ्यूमरेट। एम का मतलब क्या होगा? मेकिंग का मालेट। ऑप्शन का मतलब क्या होगा? ओ का ऑक्सैलो एसीटेट। ये आपने फार्मूला याद रखना है और पहले साइकिल का पूरा ड्रा कर लेना है। सी अली आई now sum special formula making option. अब देखते हैं साइकिल को। अब ये है एसिटाइल कोएंजाइम जो कि इंटर हो रहा है। इंटर होने के साथ साथ यहाँ पे पानी भी यूज़ होगा और ये है ऑक्सैलो एसीटेट जो पहले का मौजूद है, चार कार्बन है, इसके बाद दो कार्बन है, चार और दो कितने हो जाएंगे? छः कार्बन, और छः कार्बन वाला हमारे पास क्या बन जाएगा? सिट्रेट। ये एंजाइम यहाँ से निकल जाएगा, एसिटाइल कोएंजाइम निकल जाएगा। एसिटाइल को इंटर करवाने के बाद जो को एंजाइम है ये यहाँ से निकल जाएगा, तो एसिटाइल दाखिल हो जाएगा, ऑक्सैलो एसीटेट के साथ रिएक्शन कर जाएगा और क्या बना देगा? सिट्रेट, और वो एंजाइम दोबारा वापस चला जाएगा। सिट्रेट आगे जाके क्या बनाएगा? सिस अकोनिटेट, जो कि वाटर को रिमूव करेगा, और वाटर को रिमूव करने के बाद सिट्रेट से क्या बन जाएगा? सिट्रेट सिस अकोनिटेट। जब पानी रिमूव होगा तो इसको कहते हैं डिहाइड्रेशन हुई है, डिहाइड्रेशन का काम हुआ। अब अकोनिटेट छः कार्बन है, छः कार्बन क्योंकि कार्बन तो चेंज नहीं ना हो रहे, छः कार्बन। अब दोबारा पानी दाखिल होगा, हाइड्रेशन कहते हैं। जब पानी दाखिल होगा अकोनिटेट किस में चेंज होगा? आइसोसिट्रेट में चेंज हो जाएगा। कार्बन कितने हैं? सिक्स कार्बन है, तो अकोनिटेट से क्या बन जाएगा? आइसोसिट्रेट। मैंने फार्मूला याद किया, ये पहले फार्मूला सारा फार्मूले के मुताबिक आपने पहले ड्रा कर लेना, बाद में ये इंटर उंटर या दाखिल करना या निकालना जो कुछ भी करना आपने वो बाद में कर लीजिएगा। पहले ये सारा फार्मूला जो स्केच है वो बना लीजिएगा। आइसोसिट्रेट छः कार्बन वाला है, आइसोसिट्रेट से कीटोग्लूट्रेट बनेगा, छः कार्बन, इसके बाद पाँच कार्बन होते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा। डी कार्बोक्सिलेशन है, डी कार्बोक्सिलेशन का मतलब क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, साथ में हाइड्रोजन निकलेगा और हाइड्रोजन एन ए डी को मिलेगा तो क्या बन जाएगा? एन ए डी एच बन जाएगा। डीहाइड्रोजिनेशन होगा, डीहाइड्रोजिनेशन कह लें, ऑक्सीडेशन कह लें और डी कार्बोक्सिलेशन। डी कार्बोक्सिलेशन का मतलब कार्बन डाइऑक्साइड निकली है, डीहाइड्रोजिनेशन का मतलब हाइड्रोजन भी निकल रहा है, और आइसोसिट्रेट किसमें चेंज होगी? अल्फा कीटोग्लूट्रेट में चेंज होगी। ये को एंजाइम दोबारा आएगा और को एंजाइम जब दोबारा आएगा एक और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालेगा, और जब कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलेगी डी कार्बोक्सिलेशन है पीछे बताया, हाइड्रोजन भी निकलेगा, एन ए डी से एन ए डी एच बन जाएगा, और क्या होगा? डीहाइड्रोजिनेशन भी होगी, डीहाइड्रोजिनेशन हुई, डी कार्बोक्सिलेशन हुई और एंजाइम वापस आ गया, और पाँच कार्बन से चार कार्बन वाला बन गया सक्सीनाइल को एंजाइम। सक्सीनाइल को एंजाइम क्यों कहना? क्योंकि एंजाइम दाखिल करवाया है। सक्सीनाइल को एंजाइम चार कार्बन है, पाँच से चार क्यों बने? कार्बन डाइऑक्साइड निकला है, डी कार्बोक्सिलेशन हुई है और हाइड्रोजन भी निकला है, डीहाइड्रोजिनेशन भी हुई है, तो पाँच कार्बन से चार कार्बन वाला कौन सा बन गया? सक्सीनाइल को एंजाइम बन गया। सक्सीनाइल को एंजाइम आगे जाके किस में चेंज होगा? सक्सीनेट में।
सक्सीनेट बना है, को एंजाइम निकल गया, इसका मतलब सक्सीनेट के साथ सी ओ ए नहीं लिखा हुआ, इसको निकाल दिया और निकालने के बाद पानी को एंटर किया है, पानी दाखिल हुआ, इसका मतलब क्या होगा, हाइड्रेशन हुई है, पानी आया है, हाइड्रेशन हुई है। जब पानी आएगा ये एंजाइम निकलेगा, उसी दौरान एक एनर्जी बनेगी जीटीपी, ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। फॉस्फेट इसके साथ जुड़ेगा और जुड़ने के बाद क्या बना देगा, जीटीपी, जो कि इक्वल होती है किसकी बेटा, एटीपी के। GTP is equal to one ATP. तो यहाँ पे आप कह रहे हैं एक जीटीपी की फॉर्मेशन हुई है, मतलब कि पानी का आना और इस एंजाइम का निकलना, इतनी एनर्जी रिलीज़ हुई कि उसने जोड़ दिया जीटीपी को इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के साथ और क्या बना दिया, जीटीपी। और जब पानी आता है और यहाँ से ये निकलता है तो ये सक्सीनाइल को एंजाइम से क्या बन जाता है, सक्सीनेट। सक्सीनेट चार कार्बन है, ये भी चार कार्बन है। सक्सीनेट से हाइड्रोजन निकलता है और मिल जाता है एफ ए डी को, फ्लाविन एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड। फ्लाविन की भी एनर्जी है, ठीक है, फ्लाविन एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड। जब इसको हाइड्रोजन मिलेगा तो किसमें चेंज हो गया, एफ ए डी एच के टू। हाइड्रोजन निकला, डीहाइड्रोजिनेशन है और डीहाइड्रोजिनेशन की वजह से सक्सीनेट से फ्यूमरेट बन गया और आप देख सकते हैं ये एक एनर्जी और बन गई, चार कार्बन ही है, सेम टू सेम। फ्यूमरेट के अंदर से पानी अंदर दाखिल होगा, जब पानी अंदर दाखिल होगा तो फ्यूमरेट से क्या बन जाएगा, मालेट, और मालेट भी कितने, चार कार्बन, फ्यूमरेट भी कितने, चार कार्बन। पानी दाखिल होगा, हाइड्रेशन कहेंगे, और मालेट भी चार कार्बन है, आगे ऑक्सैलो एसीटेट भी चार कार्बन है। बट मालेट से जब हाइड्रोजन निकलता है एन ए डी से क्या बन जाता है, एन ए डी एच, जो कि एनर्जी है, और इसको कह देते हैं दे आर कॉल्ड डीहाइड्रोजिनेशन। अगर डीहाइड्रोजिनेशन नहीं कहना तो आप कह दें दे आर कॉल्ड ऑक्सीडेशन है, और मालेट से क्या बन गया, ऑक्सैलो एसीटेट। तो ये पूरे साइकिल के अंदर मैंने तीन चार टर्म्स को यूज़ किया है, और तीन चार टर्म्स कौन सी है, जिसका नाम है डीहाइड्रे-, डीहाइड्रेशन, पानी का निकालना, हाइड्रेशन पानी के ऐड करना, डी कार्बोक्सिलेशन कार्बन डाइऑक्साइड को निकालना, डीहाइड्रोजिनेशन, डीहाइड्रोजिनेशन हाइड्रोजन को रिमूव करना, ऑक्सीडेशन हाइड्रोजन को रिमूव करना। ये फार्मूला है, इस फार्मूले की मदद से मैंने पहले इसको याद कर लिया और याद करने पहले मैंने इसको ड्रॉ कर लिया। ड्रॉ करने के बाद मैं, अ, अंदर पानी को दाखिल कर रहा हूँ, फिर पानी को निकाल रहा हूँ, कहीं पे इंजाइम निकल रहा है, कहीं पे एनर्जी बन रही है, और मैंने दो एनर्जी यहाँ पे बनाई है, एन ए डी एच के टू और एफ ए डी एच के टू। ये दो एनर्जी मैंने बना दी हैं। एक Kreb Cycle में तीन एन ए डी एच बनती हैं और एक जो सी एफ ए डी एच बनती है और एक बनती है जी टी पी। मतलब कि ये मैंने लास्ट में ये बनाई है एनर्जी, तीन एन ए डी एच, एक एफ ए डी एच, एक जी टी पी, और मेरा साइकिल ये कंप्लीट हुआ। आप इसको अपने वर्डिंग में भी लिख सकते हैं, एक एक स्टेप को ये, ये कर रहा हूँ, इसमें ये चेंज हो गया, ये दाखिल हुआ, ये रिमूव हुआ, ये ऐड हुआ और ये इसमें चेंज हो गया, ये तीन कार्बन वाला, ये पाँच कार्बन वाला, ये चार कार्बन वाला, ये छः कार्बन वाला। ये आसान अपने वर्ड में भी लिख सकते हैं। मटीरियल सारा ये आप अपनी वर्डिंग में लिख लें या किताब से एक दफ़ा रीड आउट कर लें। टॉपिक आप एज इट इज़ लिखेंगे, इंशाल्लाह आपके नंबर, नंबर नहीं कटेंगे। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।